सब्सक्राइब कीजिए techno kids को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हे hey, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ techno kids पे। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने tizen phone पर कैसे आप google voice assistant को ऑन कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको सारे apps की ज़रूरत पड़ेगी। मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी उसका लिंक दे दिया है, आप डाउनलोड कीजिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहला जो ऐप है वो है Google Play service, Google framework, Google account manager और google app का लेटेस्ट वर्जन। तो फ्रेंड्स ये method only Z one, Z two और जेड थ्री के लिए है। और बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करके पूछ रहे थे कि android app कैसे चलाता है जेड फोर पे। तो सॉरी फ्रेंड्स, मैंने अभी तक जेड फोर नहीं चलाया तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन मुझे अगर मिल जाए तो मैं ज़रूर से आप लोगों को बता दूंगा। और फ्रेंड्स इसके लिए आपका A C L for Tizen app का वर्जन ओल्ड वर्जन होना चाहिए टू पॉइंट टू। अगर आप लोगों के पास नहीं है तो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी लिंक दे दिया है, आप डायरेक्टली डाउनलोड कीजिए। और उसके बाद आप पहले उसी मिनी को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आप डाउनलोड पे जाइए और फिर यहाँ फाइल पे, और उसके बाद सबसे पहले आप Google प्ले सर्विस को कॉपी कीजिए। कॉपी करने के बाद आप बैक जाइए दो बार और उसके बाद ऐप पे जाइए और फिर A C L data Android और फिर नीचे सिस्टम और फिर यहाँ आपको फ्रेमवर्क पे यहाँ पेस्ट करना है। तो मैंने ऑलरेडी इसे पेस्ट करके रखा है, आप देख सकते हैं। और उसके बाद आप कंप्लीट बैक आइए, फिर यू एस आर फाइल पे आइए और फिर मीडिया, फिर जहाँ आपके फाइल थे वहाँ पे आइए और उसके बाद Google सर्विस फ्रेमवर्क को कॉपी कर लीजिए और उसके बाद दो बार back, apps, A C L, data, Android, फिर सिस्टम और उसके बाद प्राइवेट ऐप पे पेस्ट करना है। तो आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी इसे पेस्ट करके रखा है। और उसके बाद आप फिर कंप्लीट बैक जाइए, फिर U S R file, media और फिर और फिर आप अपने फाइल पे आइए और उसके बाद आपको यहाँ Google अकाउंट मैनेजर को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद दो बार बैक और उसके बाद यहाँ apps, A C L, data, Android, फिर सिस्टम और उसके बाद यहाँ प्राइवेट ऐप पे पेस्ट करना है। तो ये ये भी ऐप मैंने पहले ही पेस्ट करके रखा है। और उसके बाद आप कंप्लीट बैक आइए और फिर U S R file, media और फिर आपके फाइल पे आइए और उसके बाद आपको Google का लेटेस्ट वर्जन ऐप को कॉपी कर लीजिए। ऐप फाइल पे आइए, फिर A C L, फिर डाटा, android, सिस्टम और उसके बाद यहाँ आपको ऐप पे पेस्ट कर दीजिए। तो मैंने ये भी ऑलरेडी पेस्ट करके रखा है, आप देख सकते हैं। ओके, तो उसके बाद आप अपने phone को रिस्टार्ट भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ A C L पे क्लिक करके आप एक बार डिसेबल और उसके बाद एक बार इनेबल कर दीजिए और उसके बाद आप यूसी मिनी को ओपन कीजिए। ओके, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा और अभी यहाँ पे असिस्टिव टच नहीं आया है। और अगर आपको असिस्टिव टच कैसे इंस्टॉल करना है आपको अगर नहीं पता है तो मैं ऊपर आई बटन पे भी लिंक दे दूंगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी लिंक दे दूंगा। ओके, तो ये आ गया है, Google app जो है यहाँ पे आ गया है और इसे जस्ट आप ओपन कर लीजिए। तो ये देखिए ओपन हो गया है। और उसके बाद आप अपने जीमेल से इसे साइन इन भी कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी कर दिया है, लेकिन ये जो है बैकग्राउंड पे नहीं चलता है, आपको पहले Google app को ओपन करना होगा। तो चलिए इसका थोड़ा सा टेस्ट करके देखते हैं।
Okay Google, hello.
Hello, here are some things you can try.
Okay Google, open U C browser. Okay Google, open Facebook. तो फ्रेंड्स बिल्कुल इसी तरह से जो है आप Google voice assistant को अपने tizen phone पर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए और Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड गुड बाय।
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.